Alright, so hey what's up guys, it's me Sameer Upadhyay and you are watching Sam inside you. So guys आ गया हूं मैं आप लोग के लिए एक न्यू एक्साइटिंग वीडियो को लेकर। और गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को jio का एक new and fast APN setting बताने वाला हूं, जिसके जरिए आप लोग का jio का इंटरनेट स्पीड 100% इंक्रीज होगा, ये मेरी गारंटी होगा। इस वीडियो का एंड में मैंने इसका स्पीड टेस्ट प्रूफ भी आपको दिया है, तो आप लोग को भी इससे प्रूफ हो जाएगा कि ये APN setting बहुत ही ज्यादा फास्ट है। तो आप लोग से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक वॉच करते रहिए। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरा इस वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि वीडियो को लाइक करते हैं तो हमें और भी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है और भी ज्यादा वीडियोस को बनाने का। और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दे अगर आपको फ्यूचर में और भी ज्यादा APN setting के वीडियोस या फिर स्मार्टफोन टिप्स एंड ट्रिक्स के वीडियोस को चाहिए। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर।
सो गाइस अब चलिए इस jio के new and fast APN setting के बारे में आप लोग को बता देते हूँ। गाइस ये jio का APN setting को आप लोग ध्यान से देखते रहिएगा। तो गाइस APN setting को करने के लिए आप लोग को अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है और सेटिंग को ओपन करने के बाद आप लोग को एक ऑप्शन मिलेगा dual SIM and mobile network का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे आप लोग को jio के सिम को सेलेक्ट करके यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्सेस पॉइंट नेम यानी कि APN, इसी पे आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे गाइस जब आप लोग को ये जो प्लस का आइकन दिख रहा है, हो सकता है कि ऐड का भी ऑप्शन आता हो आप लोग के फ़ोन में या फिर ऐड APN का भी ऑप्शन आता हो। तो मेरे में प्लस का आइकन आ रहा है तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो गाइस इसको क्लिक करने के बाद आप लोग का ये फॉर्म आ चुका है। गाइस इस फॉर्म में मैं जो जो भर रहा हूँ आप लोग को एकदम ध्यान से देखते रहना है और यहाँ पे आप लोग को बहुत ही फास्ट इंटरनेट स्पीड मिल जाएगी jio के सिम पे। तो गाइस आप लोग को सबसे पहले यहाँ पे नेम पे क्लिक करना है और नेम में आपको यहाँ पे गाइस डाल देना है Jio ultra fast, Jio ultra fast. Guys ये आपको यहाँ डाल देना है। जे यहाँ पे कैपिटल रहेगा, स्पेस you capital रहेगा, स्पेस और एफ जो है वो स्मॉल लेटर रहेगा। तो jio अल्ट्रा फास्ट यहाँ पे आपको लिख के सेव कर देना है। और इसके बाद गाइज अब आप लोग को जाना है APN में। APN में आपको यहाँ पे डाल देना है जियो नेट। इसको डालने के बाद गाइज अब आपको सेव कर देना है। और इसके बाद आप लोग को प्रॉक्सी को भी not set, port को भी not set, आपको यूजर नेम में आ जाना है और यहाँ पे आपको लिखना है अल्ट्रा फास्ट। ये आपको गाइज यहाँ पे डाल देना है अल्ट्रा फास्ट। यूजर नेम में कोई भी स्पेस नहीं है, कोई भी कैपिटल नहीं है और यहाँ से सेव आपको कर देना है। और इसके बाद गाइज आप लोग को पासवर्ड को भी not set, server में जाना है, सर्वर में आपको लिखना है W W W dot Google dot com, ये यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है। इसके बाद आप लोग को सेव के बटन पे कर देना है क्लिक। और इसके बाद गाइस जब आप लोग को एम एम एस सी को भी not set, M M S proxy को भी not set, M M S port को भी not set और एम सी सी और एम एन सी को आप लोग को एकदम भी छेड़छाड़ नहीं करनी है, ये आप लोग के एरिया के हिसाब से होता है। तो गाइस जब आप लोग को यहाँ पे ऑथेंटिकेशन टाइप में जाना है और यहाँ पे आपको जो थर्ड ऑप्शन यानी कि फोर्थ ऑप्शन दिख रहा है पैप एंड चैप का, इसके आपको सेलेक्ट करके रख लेना है। और इसके बाद गाइस जब आप लोग को जाना है APN टाइप में, यहाँ पे आप लोग को लिखना है डिफ़ॉल्ट कॉमा SUPL। हो सकता है कि आप लोग के फ़ोन में ये पहले से ही लिखा हो, नहीं लिखा है तो लिख लीजिएगा और इसको आपको सेव कर देना है। और इसके बाद गाइस जब आप लोग को जाना है APN प्रोटोकॉल में और यहाँ पे आप लोग को जो थर्ड ऑप्शन दिख रहा है I P V four slash I P V six, इसको आपको सेलेक्ट करके रख लेना है और यहाँ से सेव कर देना है। इसके बाद गाइस जब आप लोग को APN रोमिंग प्रोटोकॉल में जाना है और यहाँ पे भी आप लोग को थर्ड वाला option I P V four slash I P V six को सेलेक्ट करके रख लेना है। और इसके बाद गाइस जो हम लोग आ रहा है जो लास्ट बचता है, मेन बचता है बैरियर, इसमें आप लोग को चले जाना है। और इसके बाद आप लोग को क्या क्या टिक करना है मैं आपको बता देता हूँ। गाइस देखिए आप लोग को अनस्पेसिफाइड को अनटिक करके यहाँ पे आप लोग को लगाना है L T E, H S P A P, H S P A, H S U P A, H S D P A, U M T S, E D G E, G P R S, E H R P D और यहाँ पे one X R T T. Guys इतना आप लोग को बैरियर सेलेक्ट कर लेना है। हो सकता है कि आप लोग के फ़ोन में मल्टीपल बैरियर सेलेक्ट ना करता हो आपका फ़ोन, तो आप प्लीज़ एल टी ई को भी सेलेक्ट करके रख सकते हैं, लेकिन करता है तो सारे को कर लेना है जितना मैंने किया है। और यहाँ से आप लोग को बैक चले जाना है और यहाँ पे सेव कर देना है। और इसके बाद गाइस जब आप लोग को यहाँ पे इसको जो मैंने APN setting बनाया है और जो आपने बनाया है इस पर आपको सेलेक्ट करके रख लेना है। सेलेक्ट करने के बाद गाइस आप लोग को मैं यहाँ पे स्पीड टेस्ट इसका करके दिखा देता हूँ। उससे पहले मैं अपने नेटवर्क कनेक्शन को कर देता हूँ ऑन। तो गाइस नेटवर्क कनेक्शन हो चुका है हमारा ऑन, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे मैं अब चल के आप लोग को स्पीड टेस्ट इसका करके दिखा देता हूँ। तो गाइस स्पीड टेस्ट अब यहाँ पे मैं आ चुका हूँ और यहाँ पे यहाँ पे गो पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ गाइज आप लोग के सामने इसकी इंटरनेट स्पीड देखने को मिल जाएगी। तो गाइज ये इंटरनेट स्पीड बहुत ही ज़्यादा फास्ट प्रोवाइड कराता है। तो गाइज आप लोग यहाँ पे आपके सामने देख सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे आप लोग को एमबीपीएस स्पीड दिख जाएगी कि ये कितना फास्ट APN setting है। और मैं APN setting Jio का जब भी बनाता हूँ तो आप लोग को जरूर से प्रूफ देता हूँ और मेरे हर APN setting बहुत ही ज़्यादा फास्ट होता है। तो गाइज आप लोग यहाँ पे पूरा इसका फिलअप देख लीजिए। तो गाइज आप लोग यहाँ पे देख लीजिए 22.3 एमबीपीएस की इंटरनेट स्पीड यहाँ पे देखने को मिल जाती है। सो गाइज उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। गाइज इस APN setting को जरूर से अपने आप Jio के सिम पे करिए, 110% मेरी गारंटी आप लोग की इंटरनेट स्पीड बढ़ेगी, वो भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ेगी। सो गाइज वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमारी मेहनत भी सफल हो पाएगी और आप लोग को लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिल पाएगी। और बेल को भी ऑन कर दीजिएगा जो सब्सक्राइब बटन के बगल में आ रहा है। सो गाइस मिलते हैं इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned with Sam inside you.